परिवार वालों से मिलने आ रहे हैं क्या लगता है फिल्म इंवस्टिज में जिस तरीके से परिवार वादी चड़ रहा है ये आत्मा हत्या है ये हत्या अब तो घटनक जो हुई है वो बहुत ही दुखद है और हमने इसमें कुछ चस्तरिय जाच की मांग की है हम सभी लोगों ने हम भी उसके एक हिस्सा है और जिस तरह की घटनाएं वहाँ चल रही है उसमें तो निश्चित रूप से सुसान्ज को एक भारी परिसानी का सामना करना पड़ा लेकिन जब तक इसका एक उचस्तरिय जाच का रिजल्ट ना आ जाए तब तक हम लोगों को इंतिजार करना चाहिए और हम समझते हैं कि जिन लोगों ने उनको इस सिस्थी के लिए मजबूर किया उन तक जाच एजिंसी जरूर पहुंचा च्छे प्रोडक्शन हफसेश के बैन करने की बास सामने आ रही है जिनको अरोपिस बनाय जा रहा है क्या सही था यह मैंने कहा ना कि जब जाच जाच की मांग हम सब ने करी है और सब कुछ देखने में प्रथम द्रिष्टिया सब गडबर लग रहा है हम बिहार के लोगों से यही निवेदन करेंगे आप सब इंतजार करें हम इसके तह तक पहुंचेंगे और किसी कल्पिट को छोड़ा नहीं जाए आप बीग बॉस फेम भी रह चुके सलमान खन का लगातार नाम है कि जब भी कोई छोटे सहर से व्यक्ति मुंबई पहुंचता है तो उसको बहुत सारी परिसानियों का सामना करना पड़ता है और ऐसे में कई लोग ठूट भी जाते हैं एक्जांपल हम सब के सामने हैं हमने अपना एक बिहार की मिठी का एक बच्चा जो की पूरी दुनि है मैं तुला उनके परिवार से मिलूंगा और इसके जाच के तह तक चाने के लिए हम संकल के लिए